स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज हम करेंगे कक्छा नाव में विसे गनित का घ्रह कारे जो की दिना अठारा नवंब्र का है अभ्यास है अध्याय है रचना है पहला प्रश्ण है हमें प्रकार और मापन की साहिता से निम्न कौनों की रचना करने है पैतालीस पिछित्त का नाप लेना है उसे मिला देना है इसी परकार हम पिछित्त का करेंगे और इसी परकार हम taxation का करेंगे अगला प्रश्ण देखिए निम्न की क्याओन करनी है और चन्दे की सायता से नापकर उतrij की कुछची भी करनी है देखिए 35.4 डिग्री है एक चांद रखेंगे मतलब एक रेखा कीचेंगे सीधी और चन्दे की सायताल सीधार से कौण मनेगा अगला देखिए 7 cm भुजा वाले संभाव त्रिबुज की रचना कीजिए और कारण सहीत रचना के पदू को लिखना है देखिए 7 cm B और C को केंद्र मान कर हमें 7 cm पर एक चाप को काटना है और इसी प्रकार C से भी हमें एक चाप को काटना है उसे मिला देना है तो क्या बन जाएगा एक संभाव त्रिबुज बन जाएगा जो जिसकी तीनों बुजाएं 7 cm की होती है संभाव त्रिबुज होता है तो आपको इस प्रकार से बनाना है अब या देखिए दी गई प्रारंबिक बिंदू पर 60 डिगरी के एक कौन की रचना करनी है आए करते हैं देखिए ये 60 डिगरी का एक कौन है B, A, C तो हमने किस प्रकार से इसको बनाया है हम अब बता देते हैं रचना जो इसकी करनी है आप किस प्रकार से कौन बनाना है पर काटती है, जैसे कि हम बता सकते हैं इसी परकाड से पी को केंद्र मान कर पहले वाले त情况 से एक चाप को खीचेंगे, जो पहले वाले चाप Q को बिंद्र पर काटती है और A और Q को मिला देंगे तो हमें क्या मिलेगा? A Q C तो हमें कौन क्या प्राप्त हो जाएगा C AB 60 डिग्री का अगला देखिए हमें 75 डिग्री के कौन की रचना खन्नी है और किन दो कौनों को बनाना निबारे होगा देखते हैं देखें पिछितर हम AB को 5 cm लेंगे अब क्या करेंगे A को केंदर मानकर के सुविधा जनक तरिज्जा का चाप खीचेंगे और AB को C से जो काड़ता हो तीसे चनल में लिखेंगे C को केंदर मानकर तरिज्जा AC का एक चाप लेंगे और पिछले चाप को D पर प्रतिचित करेंगे देखें D पर किया फिर D को केंद्र मानकर AC तरिज्जा लेकर एक दूसर चाप लेंगे जो पहले चाप को E पर प्रतिचित करता है इसी प्रकाचरण 5 में D और E को केंद्र मानकर हम जो D है उसका आधे पर तरिज्जा लेकर दो चाप इस प्रकाई लगाएंगे की F पर तिज्जित करे F पर करे फिर D और K को केंद्र मानकर KD के आधे को लेकर हमें दो चाप लेंगे जो Q को 25 करे तो इसमें दो कौन बनाने कौन कौन समिने बारे हो जाएंगे एक तो 90 डिगरी का और एक 55 डिगरी का तो हमें B किये क्या प्राप्त होगा 55 डिगरी और इसमें जो प्रश्न पूछा गया है उसमें क्या आ जाएगा पिचित्तर और 90 बच्चों ये ता हमारा आज का क्रेका डिजुडरी चनल से धन्यवाद